का आज गोंडा में दौरा होगा, CMU की आदितनाथ का गोंडा में दौरा और हेलिकॉप्टर से उतर कर कार से जाएंगे CMU की आदितनाथ बांध पर और बांध मरमत के कारियों का वो निरिक्षड करेंगे आपको बता दें कि सिचाई विभात में 14 करोन से काम कराया गया है और बार प्रभावित लोगों से मिलकर CMU की आदितनाथ उनका हाल चाल जानेंगे और राहत किट भी इस दौरान मुखमंत्री बातेंगे तो मुखमंत्री योगी आदितनाथ का गोंडा में आज दौरा और दोपहर दो बचकर 40 मिनट पर गोंडा पहुचेंगे CM योगी आदितनाथ आपको बता दें कि तरबच गंज की गोढ़न पुर्वा में लैंड करेगा हेलिकॉप्टर और हेलिकॉप्टर से तरकरकार से बांथ जाएंगे वहीं बांथ मरमत के कारू क्या वो निरिक्षण करेंगे और इस दौरान आपको बताते चले कि बार प्रभावित जो लोग हैं उनसे CM योगी आदितनाथ मिलेंगे और उनका हाल चाल जानेंगे और इस दौरान रहत किट भी बाटेंगे मुख मंतरी योगी आदितनाथ और इस खबर पर जादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ जोड़ चोके हमारे समवाद दाता संजे मिश्रा संजे मिश्रा आज मुख मंतरी योगी आदितनाथ का गोना में दौरा होना है उसको लेकर क्या कुछ तैयारिया कर ली गई है पर साथन के ओर से पूरी स्यारी कर ली गई है और चुकी अभी जो है तो बजे लगब लगब दो बजे योगी आदितनाथ जो है अहली परसौली पहुंचेंगे एली पैट वहां उनका लेंड करेगा जो गोड़ा हां तन गाव में संजे मौसम की अगर बात की जाए तो इस वक्त मौसम का मिज़ास भी बदला हुआ है इसको लेकर क्या कुछ तैयारिया कर ली गई है और क्योंकि बता जा रहा है कि वहां पर जो बार प्रभावित लोग हैं उनसे भी सीम योगी आदितनात मिलेंगे और उनका हाल चाल जानेंगे तो मौसम को लेकर क्या कुछ पुक्ता इंतिजाम किये गए गए जिसमें किसी तरह की कोई बाधान उत्पन हो सके जी बिल्कुल अन्याजी आपको बता दे कि मौसम को देखते हुए यहां पर फुक्ता इंच्जाम किये गए हुए हैं और यहां पर योगी आदितनात जी जो है पंतरी आएंगा और बाल पिर्टों लोगों से भी मुलाकात करेंगे तुशानों से भी संभात करेंगे और अ संजय हमको जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वार तो आपको बताते चले कि आज गोड़ा में सीम्यों की आदितनात का दो दिविसी दौरा होना है आपको बताते चले कि हेलिकॉप्टर से उतर कर वो सीधे कार से बांथ जाएंगे और वहां पर प्रभाव है उसमें 14 करोड से काम कराया गया है और आपको बता दे कि तरबजगंज के गोड़हन पुर्वा में हेलिकॉप्टर लैंड करेगा